में भारत की सरकार और जनता की और्से आप सभी का हार्दिक अभिनन्दन करती हूँ। में इस मरिणयों इतिहास से पुर्ण देश सर्विया और खुबशुरोत वेलग्रेड में आगार बहुत खुशू। ये मेरी इर्योव की पहली राज के जात्रा भी है। इस दोरे पर मेरे साथ राज्य मंत्री स्वाधी निरंजन जोती जी, सांग्षत श्रीमती रोमादेवी जी और भारत सरकार के बरिष्ट अधिकारी भी आये हैं। भारत और सर्विया दोन प्राचिन देशे। आधुनीक युग में सर्विया के साथ भारत के समंध विश्य स्रूप से नन अलाइंड मुवम्मेंट के संदर में मोजबूत हुई है। बेलक्रेड में महात्मागंधी, पंडित जोहलाल नहरू और रभिद्रना टागर की प्रतिमाय है। और नई दिल्ली में जसीव, ब्रोज, टीटो स्ट्रीट और जोधपूर में टीटो चोरा है इस अधियासिक संपर का गावा है। मित्रों भारत और सर्विया ने हामिशा एक दुसर के हीतों को समझा है। दोनों देश ने अक्सर प्रमुख छेत्रियों और वईशिक मुद्धों पर आपने विचारों को साजा किया है। इस दिप दौपक्य समंधों के आधार पर मैं अपनी जात्रा के दोरान सर्विया के लिड़र्स के साथ बात जित करने के लिए उस्साहित हूँ। हम इस बात के प्रसंशा करते हैं कि राष्ट्रपती वुचीज ने पूरी प्रतिवधता से इस साजेदरी को आगे बढ़ाया है। भारत और उसके लोगों के प्रति उनके योवाव और सद्भावना की भ्रांती हमारे भी सर्विया के लोगों के प्रति ऐसा ही भावे। मुझे ये बताते हैं कि प्रसंशना हो रहे है कि हमारे तीन प्रोमुः बिजनेस चंबर्स आसोचाम, CII और फिकी का एक हाई पावड बिजनेस डेलिगेशन भी बेल्गरेट आया है। मुझे एकिन है कि हमारे भ्यापार प्रतिनेदी आपने समक्योख्य के साथ जो आदान प्रदान करेंगे उस्यक्रिशी, सिख्या, उर्जा, इन्फ्रास्टेक्चर, अटमोबाइल्स, फूड प्रोसेसिंग, फार्मासी और ICT चेत्र में व्यापार और निवेश में ब्रुद्धी होगी। भारत के सस्टेनेबल डेबलोप्मेंट सहयो कार्यक्रम में सार्विया एक महत्तो पुण भागिदारी रहा है। ICT, Management, Finance, Textiles, Rural Development, परियावर्ण, लगतंत्र, योगा और आयुर्वेत के चेत्र में हमारे ICT केपासिटी बिल्डिंग कार्यक्रम के तेत कई सार्वियान नागुरिक प्रसिख्षण प्राप्त करके लाभरनीत हुए है। मित्रों, मुझे बताया गया है कि भारतियों फिल्में सार्विया में लखप्रियोई रही है। जो कि हमारे सामने बच्चियां भारतियों फिल्म के गाने पे और यहां नुत्यों करते हुए देखकर मुझे खुशी हो रही है। और सार्विया भारतियों फिल्म प्रिनवाताओं के लिए भी एक नई फिल्म डेस्टिनेशन के रूप में उभर कर आया है। कोई सार्वियान लोगों का योगा सोईद भारत की अध्धात्मिक विरासत के प्रति गेहरा लगाव है। मुझे ये भी बताया गया है कि आयूर्वेद को यहां ट्रिटमेंट के रूप में मन्योता प्राप्त है। हमारे यहां नोबाग जोकवीच को लाखों लोग एक रोल मोडेल और प्रिवणा के रूप में देखते हैं। सार्विया के कई खेल प्रसिख्यों भारत्य अतलेट्स और खिलाडियों को बेहतोर प्रदर्शन करते हुए देख मदद कर रहे हैं। आज यहां आये सर्वियान्स जो भारत के मित्र हैं। उनका मैं विशेश रूप से अभिनांदन करना चाहूंगी। हाम भारत के प्रती आपकी स्रधा और प्रेम से मैं अभिवुथू। भारत और सर्वियान के बीच मित्रता और आपसिस समझ को मजबूत करने में आपकी भूमी का अमिल्ल है। भारत तेजी से एक अभूत पूर्व बदला और ट्रांसपर्मेशन के दोर से गुजर रहा है। भारत 200 के सबसे तेजी से बढ़ती प्रमुक अर्थोवेवस्ता है और हामारी जीडिपी 3.5 ट्रिलियों डलर्स के करीव है। इस दशोक के समाप्थ होने के पहले भारत दुनिया की तिसरी सबसे बड़ी अर्थोवेवस्ता बनने की रहापर है। पूरी देश में नई इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण तेजी से किया जा रहा है। भारत अपनी सतंत्रोता के सताब्दी वर्ष दोहाजार सचालिस तोक एक बिक्सित देश बनने की अपनी आकांखा के को लेकर पूरी आत्मविशास के साथ आगे बढ़ रहा है। हाम बड़े पेमानेवर, डेबलोब्मेंट, इन्फ्रास्ट्रक्चर, डिजीटाल, ग्रीन इनर्जी और समाजिक परिवर्तन के दोर से गुजर रहें। इस परिवर्तन का एक सुखोद पहलू जो मेरे दिल के बहुत करीब है ओ है मोहिला ससक्तिकरान। भारत के मोहिला पुरुष अनुपात में आप मोहिलाएं आगे हैं। मैं ये भी बताना चाहूंगी कि इस बर्ष की प्रतिष्टित सिविशा सार्विस वरिख्या में जिसमें लाखों बिद्धर्थी सामिल हुए थे। पहले चार रेंक लड़किया ने सामिल किये हैं, हासिल किये हैं। आपका भारत हमारा भारत निरंतर बदल रहा है। बशिक मुझकर भारत को एक जिमेदर विगास भागिदार, फार्स रेस्पंडर और गलोबल साउत की आवाज के रूप में पेचाना जाता है। प्रतेक पहलू एक लीडिंग पावर बनने के हमारे संकर्व को कदर साथा। चाहे हो क्लाइमेट आक्षन हो या आतकबात का मुझाबत है। कनेक्टिविटी हो या समुद्री शुरख्या। फाइनांसियाल इंकलोजोन हो या पूर्शीकुरिटी। भारत सक्रिय लूप से इन सभी बैसिक चर्चांख नेत्रुत्य जए रहे। भारत एक सम्धता के रुम में मसुद्रेव कुटूंगकम में विश्वस राखता है। जिसका अर्थे की विश्व एक परिवा है। दो हजार देश में भारत की G20 प्रेशिडेंट्सी जो वान आर्थ, वान नेमिली, वान फ्यूजर थिमपर आधारी थे। हमारी इसी सदिय पुरानी सिधान्तों की ओर इंगित करती है। अर्थ में मैं एक कहना चाहूंगी की हम आगले 25 बुर्सों में भारत को एक मुहान सक्ती बनाने के विजन को लेकर चल रगे। आज भी इसका एक हिस्सा है क्यूंकि आप भी एक हिस्सा है। क्यूंकि आप जो जो घ्गदान देते हैं। जो संमान अग्जिद करते हैं। जो सखयों देते हैं। उससे भारत के वजासी संमन में बढ़ती होती है। मुझे भिश्व सेखिए। आप इहां भारत का ज्हांदा, भारत का नाम फूचारा कहेंगे। में आप सभी की सभलता और फुशा ही की कामना करती हूं धन्यवाद बालावावावाद जयनिल जय सुरेणा